हाय गाइस, सो हमारे पास फाइनली MoveOS 4 Beta 4 का अपडेट आ गया है, जिसका फाइल साइज़ है 1.23 जी बी। सो हम जल्दी से इसको इंस्टॉल कर लेते हैं।
फाइनली हमारे पास MoveOS 3 का बीटा 4 आ चुका है और हमने इंस्टॉल भी कर लिया है। लेट्स सी इसमें क्या-क्या नए फीचर्स हमें एडेड मिलते हैं। सो ये पूरा लेआउट जो है आपका वो चेंज हो गया है। यहाँ पे आपके जैसे मोबाइल फ़ोन की तरह शॉर्टकट्स आते हैं वैसे शॉर्टकट्स हैं जिनको आप लॉन्ग प्रेस करके एक्चुअल सेटिंग्स में जा सकते हैं। So you can go to WiFi, same Bluetooth, you can go to Bluetooth setting. तो यहीं से आप डार्क और जैसे मैंने ऑटोमेटिक मोड रखा हुआ है, आप डार्क और लाइट, लाइट तो नहीं एक्चुअली डार्क मोड इनेबल कर सकते हैं। साउंड्स ऑफ है, लाइट आप यहाँ से सेफ्टी लाइट्स ऑन कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं, यहीं से बंद भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम म्यूज़िक में जाएं तो यहाँ पे हमें राइड स्टैट्स मिलते हैं जैसे कि हमें फ़ोन के ऐप में दिखते हैं। आज आपने कितना ट्रैवल करा, कितनी एवरेज स्पीड थी, एंड व्हीकल स्टैट्स में आपको कितनी रेंज रिमेनिंग है, कितनी किलोमीटर्स आप ट्रैवल कर सकते हैं, मोटर टेम्परेचर क्या है, बैटरी टेम्परेचर क्या है। सो ये दोनों चीज़ें आपको आती हैं। इनिशियली आपके पास सिर्फ बैटरी टेम्परेचर आता था, मोटर टेम्परेचर नहीं आता था, बट ये भी इसमें एडिशन कर दिया गया है। सो आप मोटर टेम्परेचर भी देख सकते हैं। नेक्स्ट, अब आप सेटिंग्स में यहाँ डायरेक्टली नहीं जा सकते स्वाइप करके, आपको ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करके ही जाना पड़ेगा। सो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे पास क्या-क्या एडिशनल फीचर्स ऐड हुए हैं। Let's go to Bluetooth, कुछ नहीं, WiFi same as it is, sounds same as it is, lights no changes, riding modes as it is, maps as it is, battery no change. So safety and security में आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पे tamper detection, fault detection, change passcode. So initially tamper detection सिर्फ आपके फ़ोन के ऐप के थ्रू आप इनेबल कर सकते थे, लेकिन अब आप यहाँ से भी इनेबल कर सकते हैं। Same goes for fault detection, यहाँ से आप डायरेक्टली इनेबल कर सकते हैं। नाउ आपके पास एडिशनल फीचर आ गया है एक्सेस कंट्रोल। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक्सेस कंट्रोल में आपने क्या-क्या लिमिटेशंस लगाई हैं जिसको आपने एक्सेस दिया है। This is my primary login, so यहाँ पे आपको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं दिखेगा। मैं आपको गेस्ट अकाउंट से भी लॉगिन करके दिखाऊंगा, बट आप उसको यहाँ से चेंज नहीं कर सकते। ये सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन का डिस्प्ले है। सो यहाँ पे आप इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं कि क्या-क्या ऑन है, क्या-क्या ऑफ है, बट आपको इसको चेंज नहीं कर सकते। Let's go to system update. So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बीटा 4 हमारे पास आ गया है। अबाउट, सो अबाउट में अब आपके पास एक नया फीचर आ गया है रीबूट स्कूटर का। सो इनिशियली जब आप रीबूट करना चाहते थे तो आपको पावर बटन और रिवर्स बटन दोनों साथ में प्रेस करना पड़ता था, तब जाके रीबूट होता था। Now this was a much awaited feature कि आप डैश से ही डायरेक्ट रिबूट कर सकते हैं। इसमें एक और मैप में नया फीचर आया है कि आप hypercharger डायरेक्टली यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। And the best part is आपको ये hypercharger का लोकेशन प्लस उसका स्टेटस भी बता देता है। सो आपको फ़ोन में चेक करने की ज़रूरत नहीं है। As you can see it is under maintenance. So let's check any other hypercharger. इसमें आप चेक कर सकते हैं कि एक चार्जर फ्री है एंड एक चार्जर पे कोई स्कूटर लगा हुआ है। So this is also really nice. One more feature which is added to the maps is जब आप कोई भी लोकेशन पे मैप इंसर्ट करके नेविगेशन स्टार्ट करते हैं, हम यहाँ से इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं। सो अर्लियर अगर आपको ट्रंक खोलना होता था सो आपको एंड रूट करके मेन होम स्क्रीन पे जाना होता था, but now there is a trunk option which is enabled. आप यहाँ से ट्रंक ओपन कर सकते हैं एंड क्लोज कर सकते हैं। Good job. So let's check कि यहाँ से रीबूट स्कूटर होता है या नहीं। बेसिकली आप डैश से भी इसको रीबूट कर सकते हैं, आपको power button and reverse button press करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि रीबूट हो रहा है। Good job with the feature. So हम गेस्ट अकाउंट से लॉगिन कर चुके हैं। लेट्स सी व्हीकल स्टैट्स में हमें एक्सेस कंट्रोल के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। सो, हमने रेस्ट्रिक्शंस लगा रखी हैं। सो, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि hyper mode ऑफ है और स्पोर्ट्स मोड ऑफ है। एंड हमने जियो फेंस भी लगा रखा है। सो आप वो भी चेक कर सकते हैं कि जियो फेंस आपका किस एरिया में लगा हुआ है। सो, वो एरिया आपको पर्टिकुलर दिखा देगा जहाँ पे जियो फेंस है। एंड अगर आप उस एरिया के बाहर हैं सो आपको आपका करंट लोकेशन बता देगा। एंड अगर आप जियो फेंस के अंदर नहीं हैं तो आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आ जाएगा, इसको आपने एक्सेस दे रखा है वो जियो फेंस के एरिया से बाहर जा चुका है। सो ये आप चेक कर सकते हैं। सो, आपके पास पावर में एक स्लाइडर आ गया है। सो, जैसे ही आप थ्रॉटल देंगे ये स्लाइडर ऑटोमेटिकली बढ़ता है। एज यू कैन सी, जितना पावर इनपुट करेंगे उसके हिसाब से वो आगे स्लाइड करता है।